Friends, welcome to my channel. आप देख रहे हैं Gul Stitching. आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ये एक trouser की मोरी का design. इसमें हमने ये cutwork बनाई है, इसको scallop भी बोलते हैं, और ये हमने इसमें फोर टक्स दिए हैं। ये हमारा विंटर trouser है, इसलिए हमने इस तरह का design बनाया है कि इसमें ज़्यादा कपड़े की काट छाट नहीं हो, इसमें बहुत ज़्यादा जॉइंट नहीं लगे। तो ये सिंपल सा और ख़ूबसूरत सा मोरी का design है। तो इसको आप salwar की मोरी में भी बना सकते हैं और अपनी आस्तीन की यानी अपनी स्लीव्स में भी इस design को आप बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसको हमने बनाया किस तरह है। तो हम पहले इसकी लेंथ देख लेते हैं। हमारी लेंथ साढ़े छत्तीस इंच तैयार रहेगी। इसमें हमने चार इंच एक्स्ट्रा लिया है। इसमें हम लगाएंगे ये cutwork वाला design. इसका ट्यूटोरियल हमारे चैनल पर मौजूद है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बैक साइड से हाफ इंच हम इसको छोड़ते हुए इसको पेस्ट कर लेंगे। ये हमने स्ट्रिप कट की है, इसकी चौड़ाई थ्री इंच है। हम इसको इसके नीचे रखते हुए इस तरह से और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। ये हमारी सिलाई लग चुकी है। अब हम इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। अब हम इसमें बीच बीच में इस तरह से कट लगा लेंगे। यहाँ तक नहीं कट करना है कि हमारी सिलाई कट जाए, इससे थोड़ा पीछे रखना है। इस तरह से हम कट लगा लेंगे।
इसको हम राइट साइड में अब इस तरह से टर्न कर लेंगे।
टर्न कर लिया है। अब इस पर हम प्रेस लगाएंगे।
इधर से भी। अब हमारा ये जो कपड़ा है एक्स्ट्रा, इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। अब यहाँ पर हम एक सिलाई लगा लेंगे। देखिए, ये हमारी सिलाई लग चुकी है, इधर से भी, इधर से भी। अब हम इसको, इसमें हमको टक्स बनानी है। अब हम यहाँ से एक इंच पर इस तरह से कपड़ा लेंगे, ठीक है। और हमें इसमें हाफ इंच की टक्स बनानी है, तो उसके लिए हमने हाफ इंच ये एक स्ट्रिप कट की है जो थोड़ी मोटे कागज़ की है, ठीक है। इस तरह से नापते हुए और इसको रखते हुए यहाँ पर सिलाई लगाएंगे, जिससे हमारी एक ही लाइन में सिलाई सीधी आए। इसी तरह से हम एक इंच कपड़ा इधर को इस तरह से रखेंगे, ठीक है। और फिर यह स्ट्रिप रखते हुए फिर से सिलाई लगाएंगे। इसी तरह से हम बाकी पिनटक्स भी डाल लेंगे। जितनी पिनटक्स आप डालना चाहते हैं उस तरह से आप बना सकती हैं।
अभी ये हमारी फोर टक्स बन गई हैं। अब हम इसको उल्टा कर लेंगे और पहले इधर से प्रेस कर लेंगे हम, इससे हमारी ये सारी सिलाइयाँ खुल जाएं। फिर इधर को पलट लेंगे और सारे टक्स हम इसको नीचे की साइड को करते हुए इनका रुख और इस तरह से। अब हमारी सिलाई है, चारों टक्स हमारी इधर को सेट कर दिया है। हमें अपनी Mohri जितनी भी रखनी हो, सेवन रखनी हो, एट इंच हो, तो हम इसको यहाँ से सिलाई लगाएंगे। देखिए हमारी ये सिलाई लग गई है साइड की। अब हमारे ये रोजेज हैं, अगर हम इसको इस तरह से खोलेंगे तो ये नज़र आएंगे, तो हम इसको अंदर के साइड इस तरह से फोल्ड करते हुए फिर यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए हमारी ये फोर टक्स बन गई हैं। हमें इस एक टक्स बनाने के लिए एक इंच कपड़ा चाहिए होगा, इसलिए हमने चार इंच कपड़ा इसमें एक्स्ट्रा रखा था, फोर इंच। तो हमारी ये फोर टक्स बनी हैं।
मैं उम्मीद करती हूँ हमारी ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आए तो LIKE किया करें, SHARE किया करें। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को क्लिक कर दें, जिससे हमारी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you for watching.